हिमाचल प्रदेश में चुनाव प्रचार तेज हो गया है और सभी पार्टियों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है और कांग्रेस के नेता भी ताबड़तोड़ चुनाव प्रचार कर रहे हैं।
आज हिमाचल प्रदेश में bjp और कांग्रेस की कई रैलियां होने वाली हैं। सोमवार को धुआंधार चुनाव प्रचार अभियान में bjp और कांग्रेस दोनों ही शामिल हैं। bjp ने योगी आदित्यनाथ को भी हिमाचल प्रदेश में प्रचार की कमान सौंपी। आज योगी आदित्यनाथ तीन जनसभाओं को हिमाचल में संबोधित करेंगे।
और bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda भी इसमें शिमला जिले में रहेंगे, जहां तीन रैलियां होनी है। कांग्रेस की प्रियंका गांधी सुबह 10 बजे ऊना में परिवर्तन प्रतिज्ञा रैली करने वाली है, तो सचिन पायलट भी आज तीन जनसभाओं को संबोधित करेंगे।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज हिमाचल प्रदेश में तीन जनसभाओं को संबोधित करेंगे और ये तीनों जनसभा ऊना, मंडी और सोलन जिले के विधानसभा सीटों के लिए हैं, जहां पर योगी पार्टी प्रत्याशी के पक्ष में प्रचार करते हुए नजर आएंगे और उनके लिए वोट अपील करेंगे।
और पौने बारह बजे ऊना, दोपहर एक बजकर बीस मिनट पर मंडी और फिर उसके बाद दारंग विधानसभा सीट से उम्मीदवार पूरन चंद के लिए चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। सवा तीन बजे सोलन के बद्दी में जनसभा को संबोधित करने का कार्यक्रम है।
bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda की बात की जाए तो वो भी आज शिमला जिले में तीन जनसभाओं को संबोधित करेंगे।
और जिले के रामपुर, रोहड़ू और जुब्बल खुटखाई में भी जनसभा को संबोधित करने वाले हैं।
इसके अलावा कांग्रेस की बात की जाए तो कांग्रेस ने भी अब हिमाचल प्रदेश चुनाव में अपना पूरा जोर लगा दिया है। प्रियंका गांधी और सचिन पायलट आज हिमाचल में कई चुनावी जनसभाओं को संबोधित करेंगे।
प्रियंका गांधी आज सुबह 10 बजे ऊना में परिवर्तन प्रतिज्ञा रैली को संबोधित करेंगी, तो वहीं कांग्रेस नेता सचिन पायलट आज हिमाचल में तीन जनसभाओं को संबोधित करने वाले हैं। पायलट आज शिमला, सोलन और कुल्लू में कांग्रेस के लिए प्रचार करेंगे।
bjp ने हिमाचल प्रदेश के लिए अपना घोषणा पत्र भी जारी कर दिया है। bjp 11 संकल्पों के साथ जनता से वोट मांगेगी। bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda ने संकल्प पत्र कल जारी किया।
उन्होंने राज्य में अगर bjp की सरकार दोबारा बनती है तो यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने का भी जिक्र किया है। इसके साथ ही उन्होंने 8 लाख से ज्यादा युवाओं को रोजगार देने का भी वादा संकल्प पत्र में रखा है।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार यहां पर यूनिफॉर्म सिविल कोड लेके आएगी और इसके लिए एक समिति बनाई जाएगी एक्सपर्ट्स की, और उनके रिपोर्ट के आधार पर हिमाचल प्रदेश में यूनिफॉर्म सिविल कोड लगाया जाएगा। हमारी दूसरी कमिटमेंट है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार मुख्यमंत्री अन्नदाता सम्मान निधि के तहत जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि में जो राशि मिलती है उसके साथ-साथ तीन हजार सालाना, तीन हजार रुपए सालाना ये उसमें जोड़ा जाएगा।
अब बारी है कॉमन सिविल कोड की।
मैं आपको कहकर जाता हूं, हिमाचल में जयराम ठाकुर की सरकार ला दो, हिमाचल में कॉमन सिविल कोड लागू हो जाएगा, यहां कोई नहीं रोक सकता। ये हिमाचल जैसे छोटे प्रदेश के अंदर, हिमाचल जैसे छोटे प्रदेश के अंदर एक लाख अड़तीस हजार घरों में गैस का चूल्हा और सिलेंडर भेजने का काम नरेंद्र मोदी और जयराम ठाकुर ने किया है। घर घर जल के अभियान के तहत हिमाचल के आठ लाख से ज्यादा परिवारों के अंदर नल से जल पहुंचाने का काम किया है।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।